कुछ लोग संबंधों को खिलोना समझ बैठते हैं और इस सोंच को लेकर वे बराबर संबंधों के साथ खिलवाड करकरके अपने नकरात्मक कत्विधियों को बढ़ाते रहते हैं और धीरे धीरे ही वे अपने सभी संबंध ताक पर रखकर संबंध बिकार डालते हैं ऐसे स्वार्थी लोग ऐसे लाल्ची लोगों को इसका खामयज़ भी भुगतना पड़ता है कुछ दिन तक तो उनका ये तमाशा चलता रहता है पर एक समय आता है जब उनके साथ कोई नहीं होता वे अकेले ही रहते ही चारों ओर से उनके साथ के लोग साथ छोड़ देते हैं समाज के लोग, रिष्तेदार, बित्र, यहां तक कि परिवार के लोग भी कभी कभी उनका साथ छोड़ देते हैं क्योंकि वे सभी हदे पार कर चुके होते हैं तब वे अकेले ही दर-दर भटकते हैं वही खिलवार जो उन्होंने उन संबन्दों के साथ किया होता है उसी का प्रणाम उनको बहुत बढ़ कर मिलता है तब वे रोते हैं गिड़ गड़ाते हैं दुनिया से दया की भीक मांगते हैं मैं इसलिए कहता हूँ दुनिया के हर समंद का अपना महत्त है एक समंद दूसरी की बराबरी नहीं कर सकता प्रतिक समंद अपने लिए महत्तपूर है उसका अपना इस्थान है उसका अपना अस्तित है जिस सम्मंद के साथ खिलवार किया जाएगा उस सम्मंद के माध्धम से ही वक्त को उसका फाल मिलता है